हेलो दोस्तो नमस्कार दोस्तो आपकी यूटूब चैनल जोब इंडिया में सौगत करता हूँ प्यार दोस्तो अभी आपने हमारी यूटूब चैनल जोब इंडिया को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो जी हाँ एनम वालों के ल पिरकुर ओफीसियल प्रूफ के साथ हम आपको सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं यह आप सभी लोगों के लिए इस्पेसल वीडियो है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और इस वीडियो को सेर कर दो जी हाँ यूपी तिरपलेसी एनम भरती 2023 दोस्तो एनम की 9212 पदो पर एनम नर्स की परमन भरती निकाली गई थी और कौफी लंबे समय के बाद दोस्तो अब यहाँ पर अपडेट आ चुका है 7189 एनम को 21 को नियुक्ति पत्र यहाँ पर जी हाँ मुख मंत्री योगी अधितनाच जो है लोग भवन में दोस्तो नियुक्ति पत्र जो है वितरित करने वाले है बिल्कुल ओफीसियल नोटिस भी आ चुका है यहाँ पर आप लोग देखिए मुख मंत्री सूचना परिसर यहाँ से नोटिस आ चुका है साथ हिंदू स्तार नियूज पेपर में नियूज भी पब किया गया है जॉइनिंग के लिए यानि कि जिल्यावाइज लिश्ट भी आ चुकी है इसे भी आप लोग यहाँ पर इस वीडियो में लिश्ट मैं आपको दिखाऊंगा तो वीडियो को आप लोग इसके मत करिएगा क्योंकि अभी अभी यहाँ पे तीन नई नोटिस की जा किया गया है यानि कि कितने यहाँ पर डिश्टिक है और किस डिश्टिक में कितने एंडम को यहाँ पर जॉइनिंग मिलने वाली है तो बहुत ही जबर्दस वीडियो बनने वाली है जली से वीडियो को लाइक करिए चलिए आपको लेकी चलते हैं नोटिस पर देखिए प्य चलिए अब यहां पर मैं आपको एक न्यूज यहां पर दिखा देता हूँ और यह जो न्यूज है दोस्तो यह 17 फरवरी की डेट में हिंदू स्टार न्यूज पेपर में पब्लिस किया गया है जिसके लिए सबसे पहले यहां पर आप लोग जो हैं प्रूफ देख सकते हैं उपर यहां पर देखिए अपना राजकाज लकनव सुक्रुवार फ्राइडे 17 फरवरी 2023 और पेज नंबर टू पर आपको इन्फार्मेशन मिलने वाली है मैं आपको प्रूफ के साथ जो ह फरवरी 2023 पेज नंबर टू पर आपको इन्फार्मेशन मिलने वाली जैसे आप लोग नीचे आओगे ति यहां पर आप लोग देख पा रहे होंगे 7189 एन्रम को 21 को न्योकती पत्र वितरित किये जाएंगे चलिए इस कटिंग इन्फार्मेशन देख लेती हैं इसके बाद दोस्तों डेश्टिक वाइज में जो है आपको लिष्ट दिखाने वाला हूँ कि किस डेश्टिक में जो है कितने यहां पे कैंडिडेट को अलोट किया गया है यहां पे आप लोग देख पा रहे होंगे यह दोस्तों कटिंग है 7189 एन्रम को 21 को न्योकती पत्र लकनव पर यह जानकारी आज देते हुए एक सरकारी परवक्ता ने बताया कि संबंधित जिलो के मुख्याले पर भी 21 फरवरी को न्योकती पत्र वित्रित किये जाएंगे तो यह आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ी खुसकबरी है चलिए अब यहां पे मैं आपको लिष्ट दिख किया गया है और इस पेडियाफ की हम आपको सारी इंफार्मेशन देने वाले हैं और यहां पे आप लोग देख सकते हैं मैं आपको बता दो इस पेडियाफ का लिंक नेचे डिस्कुसन बॉक्स में दिया गया है वहां पे क्लिक करके डारेक्ट आप लोग जो है सबसे पहले पूरा वीडियो यहाँ पर वाच करिए वीडियो को वाच करने के बाद जो है वीडियो को देखने के बाद जो है डिस्कुशन बॉक्स आपको चेक करना वहाँ पर आपको इस पेडियाफ का लिंक दिया गया है आप लोग किलिक करके दो सेकिंड के अंदर पेडियाफ को अलोट किया गया है जिसकी देश्टिवाइज यहां पे लिस्ट जारी की गई है तो यहां पर देखे सबसे पहले आगरा है और अगर हम बात करते हैं आगरा में तो आगरा में 128 इस्टुडेंट्स को जो है अलोट किया गया है अलिगर में 92 एंड परियाग राज में 231 एंड अमिर्टकन नगर में 76 कैंडिडेंट को दोस्तो अलोट किया गया है और यहां में देखो के तो 50 एंड आजमगर में 171 इस्टुडेंट्स को जो है अनम की पोजीशन दी गई है और अनम की जोणी यहां पर मिलने वाली है बागपत में 71 एंड बहराइच में 119 बांदा में 48 बारा बंकी में 130 बारेली में 147 बस्ती में 91 बिजनोर में 107 और देखी दोस्तो तो बदायों में जो है 154 एंड बुलन सहर में 81 एंड आमेठी में 93 चंदावली में 76 चित्रकूट में 14 एंड देवरिया में 123 इस्टुडेंट को जो है अलोट किया गया है और अन 59 एंड पोजीशन के लिए अलोट किया गया है इस्टुडेंट्स नॉम्बर ओस यहां पर एंड की जो अलोट की गई है नंबर 59 है इसके बाद एकि इटावा में 58 है और ओयध्या में 91 है एंड फरुखाबाद में 64 है फतेपूर में 130 है फिरुजाबाद में 77 गौतम बुद दुनागर में 48 है गाजियाबाद में 60 है एंड गाजीपूर में 167 है गोंडा में 169 है एंड गोरकपूर में 133 है अमीरपूर में 38 हापूर में 84 हर्दोई में 125 हातरस में 39 जालोन में 44 एंड जौनपूर में 156 जासी में 95 आमरोहा में 83 एंड कनोज में 71 कानपूर दिहात में 96 कानपुर नगर में 113 काफर गंज में 83 कुसामभी में 51 कुसी नगर में 152 जो है कैंडिडिट को दोस्तो एनम की पोजिशन के लिए अलोड की गई है इसके बाद जो है 47 नमबर देखी 130 लखिम फुर्खिरी ललितपुर में 31 लखनव में देखोगे तो 108 महराज गंज में 87 महोबा में 11 महिनपुरी में 91 महिनपुरी में 91 महिनपुरी में 58 है महिनपुरी में 91 है महिनपुरी में 79 मेरेट में 142 मिरजापुर में 143 मुरताबाद में 111 मुझफरनगर में 136 पहलीभीत में 66 परतापगड में 132, रायबरेली में 141, रामपूर में 66, साहरनपूर में 100, सांभल में 65, संथकभीर नगर में 80, और भधोई में 112, सामली में 48, रावस्ते में 19, सिधार्थ नगर में 57, सीतापुर में 165 सोन भद्र में 35 सुल्तानपुर में 150 उन्नाव में 127 वरांटी में 96 नमबर यानि कि इतने कैंडिडेट को दोस्तो डिश्ट वाई यहां पे अलोट किया गया है यहां पे इसकी संख्या देगी नमबर देगी है तो दोस्तो इतने कैंडिडेट को दोस्तो यहां पे जौनिक मिलने वाली है आप सभी लोगों को हमारी इस यूटूब चैनल जो अब इंडिया के तरब से धेरो सुब कामनाई आगे ऐसे बढ़ते रहिए धन्यवाद